ये बन गए हैं बहुत ही टेस्टी, बिना प्याज के, बिना लहसुन के छोले। और साथ ही साथ मैंने बिना मैदे के ये कुलचे बनाए हैं, सुपर सॉफ्ट बने हैं। ये रेसिपी अपने आप में ही एकदम यूनिक है, तो इसको आपको आज ही बनाना चाहिए। चलिए इसको बनाते हैं। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप मटर को, वाइट वाली को अच्छे से भिगो के रखा था आठ घंटे के लिए। इसको डालेंगे एक प्रेशर कुकर में। दो ग्लास पानी डालकर मटर को हमें लगभग छः से सात सीटी आने तक उबलने के लिए रख देना है मीडियम फ्लेम पे। जब तक मटर उबल रही है, यहाँ पर मैंने लिया है एक कप गुनगुना पानी। इसमें डालेंगे एक चम्मच चीनी। साथ ही साथ इसमें डाल दूँगी मैं ये एक चम्मच भर के ड्राई ईस्ट। जी हाँ दोस्तों, आज हम बिना सोडा के ये कुलचे बना रहे हैं, तो मैं ईस्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स करके इसको हमें कवर करके लगभग 10 मिनट के लिए छोड़ देना है। तो जब तक हमारा ईस्ट एक्टिवेट हो रहा है, चलिए हम एक चॉपर में डाल लेते हैं चार से पाँच टमाटर। साथ ही साथ इसमें डालेंगे खूब सारी हरी मिर्च, खूब सारा हरा धनिया। आप चाहे तो पुदीना भी डाल सकते हैं टेस्ट डिफरेंट बनाने के लिए। इसको हमें अच्छे से चॉप कर लेना है चॉपर से। तो टमाटर को हमें चॉप करके साइड में इसको रख देना है और ये जो ईस्ट है वो एक्टिवेट हो चुका है क्योंकि इसको पूरे पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब एक बाउल में मैंने तीन कप गेहूँ का आटा लिया, इसमें दो चम्मच भर के मिल्क पाउडर डाला, थोड़ा सा नमक डाल दिया स्वाद के हिसाब से, मिला दिया अच्छे से। ये देखिए ईस्ट एकदम फूल गया है, प्रॉपर तरीके से एक्टिवेट हो गया है। अच्छे से थोड़ा चला दूँगी और चलाने के बाद पूरे पानी को हम आटे में अच्छे से डाल देंगे और डालने के बाद पानी को हमें आटे में अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाना है और हमें डो लगाना है। सुपर सॉफ्ट डो लगाना है, टाइट डो नहीं लगाना है, तभी हमारे जो कुलचे हैं सुपर सॉफ्ट बनेंगे। आप मेरे वीडियोस किस शहर से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हमारा डो लग गया है, इसको फूलने के लिए पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। ये जो मटर है ये भी अच्छे से उबल गई है। कुकर ठंडा होने के बाद मैंने इसको खोल के चेक कर लिया है, देखिए एकदम स्मूथ हो गई है। अब यहाँ पर मटर को डालूंगी मैं एक बाउल में। पूरी मटर मैं नहीं ले रही हूँ, थोड़ी सी मैं चाट के लिए बचा लूँगी। इसमें डाल देती हूँ कटा हुआ टमाटर, हरी मिर्च, हरा धनिया, आधा कप इमली का पानी। मुंह में पानी आ गया मेरे तो बोलते बोलते। थोड़ा सा नमक डाल दिया, कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है, ये डाल दिया भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। अब डाल दिए मैंने एक से दो चम्मच भर के खट्टी आम की चटनी। वाह, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी थी ये मटर कि मैंने मिलाने के बाद थोड़ी सी मटर एक बाउल में निकाल कर अपने बेटे को खिलाई, उसको बहुत पसंद आई। अब चलिए हम आटा चेक कर लेते हैं क्योंकि पंद्रह मिनट आटे को फूलते फूलते हो चुके हैं। ये देखिए इसमें जारी पड़ गई है और आटा भी ऊपर से फूल गया है। इसमें मैं थोड़ा सा सूखा मैदा डालूंगी और ऐसे पंच करते हुए आटे को हमें अच्छे से मिक्स करना है।
हाथों में आटा जो है ना थोड़ा सा चिपक रहा है तो मैं थोड़ा सा तेल लगा लेती हूँ और तेल लगाकर इसको अच्छे से गूंथूँगी और एकदम स्मूथ कर लूँगी। ये देखिए हो गया है ना एकदम स्मूथ आटा। इसको बाउल से हटाकर मैं ये बोर्ड पे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ लेती हूँ। आपको जितने बड़े कुलचे बनाने हैं उतनी बड़ी लोइयाँ तोड़िए और लोइयों का बना लीजिए पेड़ा। सारे पेड़े बनने के बाद अब हम चकले के ऊपर या फिर किसी भी समतल जगह के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे और इसके ऊपर तैयार किया हुआ पेड़ा रखेंगे और बेलन की मदद से इसको मैं बेलूँगी। तो मैं ओवल शेप में इसको बेल रही हूँ। आप चाहें तो गोल कुलचे भी बना सकते हैं। ये देखिए, एक कुलचा मैंने बेल लिया है तो बस इसी तरीके से मैं कुलचे बेलती जाऊँगी और इनको सेकती जाऊँगी। तो ये वाला कुलचा मैं डाल देती हूँ तवे के ऊपर। तवा हो गया है गरम। अब हमें कुलचे को तवे पे ही अच्छे से सेकना है, इसको फ्लेम पे नहीं सेकना है। तो दो तीन बार उलट पलट देंगे और टिश्यू पेपर से इसे दबा देंगे। ये देखिए, एक कुलचा सेक लिया है। तो बस इसी तरीके से मैं सारे कुलचे सेक के रख लेती हूँ। कुलचा सेकने के बाद इसको मैं एक कपड़े से कवर करके रखूँगी, जिससे ये सॉफ्ट बने रहेंगे, कड़क नहीं होंगे। सारे कुलचे सेक गए हैं। अब हमें इसको डबल सेकना है। तो तवे पे मैंने थोड़ा सा घी डाला और घी के ऊपर रख दिया है ये कुलचा। कुलचे के ऊपर भी हम थोड़ा सा घी लगाएँगे, डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ी सी मिर्च, उलटते पलटते हुए इसको हमें सेक लेना है। ये हमारा कुलचा सेक गया है। दोबारा चलिए अब हम फटाफट से बिना देर किए हुए प्लेट लगा लेते हैं। मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है रेसिपी देख कर ही, तो सोचिए जब मैंने बनाई होगी तो कितना ज़्यादा मुझे अच्छा लग रहा होगा और खाने के बाद तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया था। तो ये रहे प्लेट में हमारे सुपर टेस्टी माउथ वाटरिंग बहुत ही बढ़िया वाले कुलचे और छोले। मैंने थोड़ी सी प्याज भी रखी है और थोड़ी सी हरी चटनी रखी है। ये जा रहा है मेरे मुंह के अंदर क्योंकि मुझसे तो सहन नहीं हो रहा है। आइडिया अच्छा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताना। Bye bye.